Azad Nation News, पैनी नजर हर खबर।
बरेली पुलिस ने बीती छह सितंबर को हुई हत्या की घटना का खुलासा करते हुए दो शातिर हत्यारों को गिरफ्तार किया है। ये हत्या लॉकडाउन के दौरान बहन के साथ हुई छेड़खानी को लेकर बनी रंजिश के चलते हुई थी। पुलिस ने हत्या के दो अभियुक्तों को गिरफ्तार कर लिया है और आज उन्हें जेल भेजा जा रहा है। गिरफ्तार अभियुक्त चंचल ने बताया कि वो रजू परसपुर गांव का रहने वाला है। लॉकडाउन के दौरान मृतक प्रदीप ने उसकी बहन के साथ छेड़खानी की थी। जब इसकी शिकायत की तो उसके पिता रामपाल के साथ मारपीट की। उसी रंजिश का बदला लेने के लिए बीती छह सितंबर को उसने अपने रिश्तेदार पप्पू को बुलाया, जो कि एक क्रिमिनल है और थाना सीबीगंज का गैंगस्टर भी है। उसके साथ मिलकर पहले प्रदीप को शराब पिलाई, उसके बाद उसकी ही शर्ट से गला दबाकर हत्या कर दी। पुलिस ने आज मुखबिर की सूचना पर हत्या के अभियुक्तों को गिरफ्तार कर लिया।
देखिए, थाना बीथरी चैनपुर क्षेत्र में रजाऊ परसपुर चौकी में एक अज्ञात शव बरामद हुआ था दिनांक सात सितंबर को, जिसकी शिनाख्त प्रदीप नाम के युवक के रूप में हुई थी, जो रजाऊ परसपुर का ही निवासी था। इस घटना का खुलासा करते हुए दो अभियुक्तों की गिरफ्तारी की गई है, जिसमें पहला अभियुक्त जिसका नाम चंचल राजपूत पुत्र रामपाल है, जो कि निवासी वहीं ग्राम रजाऊ परसपुर थाना बीथरी चैनपुर का ही है। दूसरा अभियुक्त इसमें पप्पू पुत्र ला, लालाराम निवासी भमौरा थाना शाही बरेली का है। इन दोनों अभियुक्तों की गिरफ्तारी करके इनको जेल भेजा जा रहा है। जो मारने का इनका मोटिव था, चंचल राजपूत जो कि ग्राम रजाऊ परसपुर का ही निवासी है, इसके बहन के साथ पिछले वर्ष मृतक के द्वारा छेड़छाड़ की घटना कारित की गई थी, जिससे क्षुब्ध होकर अभियुक्त चंचल राजपूत ने पप्पू, जो कि थाना सीबीगंज का हिस्ट्री शीटर है, उसके साथ मिलकर इस हत्या का प्लान किया। और चूंकि मृतक पहले से शराब के नशे में था तो उसको रजऊ परसपुर के पास स्थित जंगल में ले गए और वहां फिर इन तीनों व्यक्तियों ने साथ में बैठकर शराब पी, जिसके बाद घटना को कारित किया गया। चंचल राजपूत एवं पप्पू, इन दोनों अभियुक्तों ने मृतक के गला घोंटकर हत्या की और दोनों ने मिलकर फोन को तोड़कर साक्ष्य भी छुपाने की कोशिश की और इन दोनों अभियुक्तों की गिरफ्तारी आज सुबह ग्राम रजऊ परसपुर के ही एक शराब भट्टी से हुई है। इन दोनों अभियुक्तों को गिरफ्तार करके जेल भेजा जा रहा है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Azad Nation News. अगर आप हमें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमें सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि हमारी खबरों की लेटेस्ट अपडेट आप तक पहुंचती रहे। वीडियो पसंद आने पर लाइक करें। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक और फॉलो करना न भूलें। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए विजिट करें हमारी website W W W dot Azad nation news dot com.